तेतुस के नाम पॉलुस प्रेडित की पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो परमेश्वर का दास और यिशु मसी का प्रेडित है परमेश्वर के चुने हुए लोगों के विश्वास और उस सत्य की पहिचान के अनुसार चो भक्ति के अनुसार है उसनन्त जीवन की आशा पर जिसकी प्रतिक्या परमेश्वर ने जो जूट बोल नहीं सकता सनातन से की है पर ठीक समय पर अपने वचन को उस प्रचार के द्वारा प्रगट किया चो हमारे उध्धार करता परमेश्वर की आक्या के अनुसार मुझे सौपा गया। तेतूस के नान चो विश्वास की सैभागिता के विचार से मेरा सच्चा पुत्र है। परमेश्वर पिता और हमारे उध्धार करता मसीही यिशु से अनुक्रह और शांती होती रहे। मैं इसलिए तुझे क्रेते में छोड़ आया था कि तू शेश रही हुई बातों को सुधारे और मेरी आग की आके अनुसार नगर नगर प्राचीनों को नियुक्त करे जो निर्दोश और एक ही पत्नी के पती हूँ चिनके लड़के बाले विश्वासी हो और जिने लुचपन और निरंकुष्ता का दोश नहीं क्योंकि अध्यक्ष को परमेश्वर का भंडारी होने के कारण निर्दोश होना चाहिए ना हटी ना क्रोधी ना प्यक्कर ना मारपीट करने वाला और ना नीच कमाई का लोभी वो पहुनाई करने वाला भलाई का चाहने वाला सैयमी नयाई पवित्र और जितेंद्रिये हो और विश्वास योग्ये वचन पर जो धर्मोब देश के अनुसार है स्थिर रहे कि खरी शिक्षा से उपदेश दे सके और विवादियों का मूँ भी बंद कर सके क्योंकि बहुत से लोग निरंकुष, बखवादी और धोखा देने वाले हैं विशेश करके खतना वालों में से इनका मूँ बंद करना चाहिए ये लोग नीच कमाई के लिए अनुचित बाते सिखा कर घर के खर बिगार देते हैं उन्ही में से एक जन्ने जो उन्ही का भविश्यद वक्ता है कहा है कि क्रेदी लोग सदा जूटे, दुष्ट, पशू और आलसी पेटू होते हैं ये का वाही सच है इसलिए उन्हें कडाई से चिताउनी दिया कर कि ये विश्वास में पक्के हो जाए और वे यहूदियों की कथा, कहानियों और उन मनुश्यों की आग्याओं पर मन ना लगाएं जो सक्ति से भढ़क जाते हैं शुद्ध लोगों के लिए सब वस्तु शुद्ध है पर अशुद्ध और अविश्वासियों के लिए कुछ भी शुद्ध नहीं वरन उनकी वुद्धी और विवेक दोनों अशुद्ध हैं वे कहते हैं कि हम परमेश्वर को जानते हैं पर अपने कामों से उसका इंकार करते हैं क्योंकि वे ख्रिनेत और आग्याद ना मानने वाले हैं और किसी अच्छे काम में के योके नहीं क्या के इंकार डे येश्वर काम खिए ओना आ ँदेश में झाले के बुद्द प्रपना काम जानती हैं शुद्द शुद्द खदोर में काम हैं